हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ लेके आया हूँ International Economics का एक और टॉपिक। चैप्टर का नाम है World Bank और आईबीआरडी। टॉपिक का नाम है World Bank और International Bank for Reconstruction and Development. इसकी इंट्रोडक्शन करेंगे कि ये क्या है, कहाँ से आया, कब आया, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बता दूं कि इस चैप्टर के सारे शॉर्ट क्वेश्चन के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। During World War II in year 1944, a decision for establishment of two institutions was taken in a conference held at Bretton Woods in America. America में ब्रेटन वुड्स में एक कॉन्फ्रेंस हुई और ये डिसीजन लिया गया कि वर्ल्ड वॉर से निकालने, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के, के जो बुरे असर हैं उससे निकालने के लिए दो इंस्टीट्यूशंस लाए जाएंगे। एक तो आईएमएफ मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और एक आईबीआरडी मतलब International Bank for Reconstruction and Development. तो मैं जब भी स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ ये टॉपिक तो मैं कह देता हूँ कि दोनों की इंट्रोडक्शन सेम है, तो एक ही याद करो, दूसरा वही लिख दो, ठीक है। The institutions to be established were IMF and IBRD, जिसको World Bank कहा जाता है। The objective of World Bank was the reconstruction of war ravaged economies and provision of necessary capital for the economic development of underdeveloped countries. तो बेसिकली जो कंट्रीज जंग में तबाह हो गई हैं उनकी हेल्प करना और जो लेस डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनको लोन्स वगैरह प्रोवाइड करना। The bank was established in 1945 and started its functioning in June 1945। Uh, 1945 के शुरुआत में बैंक एस्टेब्लिश हुआ था और जून 1945 में इसने काम करना शुरू कर, कर दिया था। The World Bank is an intergovernmental institution and corporate in form. Basically inter government institution है, गवर्नमेंट्स के बीच में जो है इसका डायरेक्ट लिंक गवर्नमेंट के साथ होता है, ठीक है। Its capital is wholly owned by its members. जितनी भी इसकी कैपिटल है वो मेंबर्स की होती है, ठीक है। मेंबर्स पार्टिसिपेट करते हैं कैपिटल में और जो भी पैसा इकट्ठा होता है फिर उसको लोन्स के लिए या डिफरेंट पर्पसेस के लिए लगा दिया जाता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो please like, share and subscribe. इस चैप्टर के सारे शॉर्ट क्वेश्चन के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Take care, bye bye.